नमस्कार दोस्तों, welcome to RAMESH ACADEMY। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आइए शुरू करते हैं आज का हम लोग अपना क्लास। आज के क्लास में हम लोग देखेंगे SSC CHSL में 4 अगस्त को शिफ्ट 1 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे जनरल जीके और GENERAL AWARENESS से, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का हम लोग अपना क्लास। पहला क्वेश्चन जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पूछा गया है कि आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं उनका नाम है अरूप कुमार गोस्वामी। अरूप कुमार गोस्वामी जो हैं वे आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, जिनका जो कि नियुक्त हुए थे 6 जनवरी 2021 से। 2021 में बने राज्यों के उच्च न्यायालय के हाई कोर्ट के जज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, chief justice of Sikkim high court जो हैं वे जितेंद्र कुमार महेश्वरी जी हैं, जो कि 6 जनवरी 2021 को बने थे। उसके बाद में हम लोग देखते हैं कि और जो भी हाई कोर्ट के बने हैं 2021 में उसका हम लोग देख लेते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो जज हैं वे अभी हैं मुनीश्वर नाथ भंडारी जी, जो कि 26 जून 2021 को नियुक्त हुए हैं। कलकत्ता हाई कोर्ट के जो जज हैं वे हैं राजेश बिंडल जी, जो कि अभी एक्टिंग में हैं, 29 अप्रैल 2021 को बने हैं। छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के जज जो अभी हैं प्रशांत कुमार मिश्रा जी, जो कि 1 जून 2021 को बने हैं। उसके बाद में गुवाहाटी हाई कोर्ट के जो जज अभी बने हैं वो हैं सुधांशु धुलिया जी, जो कि 10 जनवरी 2021 को बने हैं। उसके बाद में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के जज जो अभी बने हैं वे हैं रवि मालीनाथ जी, जो कि 1 जुलाई 2021 को बने हैं। उसके बाद में है Jammu and Kashmir high court के जो जज अभी बने हैं पंकज मिठाई जी, जो कि जज 4 जनवरी 2021 को बने हैं। उसके बाद में है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के जो जज अभी बने हैं वह मोहम्मद राफिक जी बने हैं 3 जनवरी 2021 को। उसके बाद में मद्रास हाई कोर्ट के जज अभी बने हैं संजीव बनर्जी जी, जो कि 4 जनवरी 2021 को बने हैं। उसके बाद में है मणिपुर हाई कोर्ट के जो जज अभी बने हैं पीवी संजय कुमार जी, जो कि 14 फरवरी 2021 को बने हैं। उसके बाद में उड़ीसा हाई कोर्ट के जज अभी बने हैं एस मुरलीधर जी, जो कि 4 जनवरी 2021 को बने हैं। उसके बाद में तेलंगाना हाई कोर्ट के जज जो बने हैं वह हिमा कोहली जी जो बने हैं वह वो बने हैं चार जनवरी सात जनवरी 2021 को बने हैं। उसके बाद में उत्तराखंड हाई कोर्ट के जो जज बने हैं वे बने हैं राघवेंद्र सिंह चौहान जी, जो कि 7 जनवरी 2021 को बने हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब की गई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है वह 1936 ईस्वी में की गई थी। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक जो है वह हरिहर प्रथम और बुक्का रा, बुक्का राय प्रथम है, जो कि उन्नीस तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में इन्होंने किया था। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है वह तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में की गई थी। उसके बाद में संगम डायनेस्टी यानी कि संगम वंश, संगम वंश की स्थापना जो है वह हरिहर प्रथम, बुक्का राय प्रथम और विरूपाक्ष राय देव राय प्रथम, उसके बाद में रामचंद्र राय, फिर वीर विजय बुक्का राय, उसके बाद में प्रोधा राय यहाँ के शासक बने हैं। तो उसके बाद में तुलवा डायनेस्टी में सबसे पहले तुलवा नरे नरसा नायका, उसके बाद में वीर नरसिंह राय, उसके बाद में कृष्णदेव राय, अच्युत देव राय, उसके बाद में वेंकट प्रथम, सदाशिव राय, ये सभी तुलवा डायनेस्टी के बने हैं। उसके बाद में सालुवो वंश, सालुवो डायनेस्टी जो है, सालुवो डायनेस्टी सालुवा नरसिंहा देव राय, तिम्मा भूपाला नरसिंहा राय द्वितीय, ये सभी बने हुए हैं। उसके बाद में अरवीडू डायनेस्टी यानी कि अरवीडू वंश के में जो है वह अलिया रामा राय, राय त्रिमला देवा राय, श्रृंगा प्रथम, वेंकट द्वितीय, श्रृंगा द्वितीय, रामा देवा राय, वेंकट तृतीय, श्री रंगा तृतीय, ये सभी अरवाडी वंश में शासक बने हैं। उसके बाद में तीसरा नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, रामसर आर्द्र भूमि साइट कबरताल लेक कहाँ पर स्थित है? आपको बताना है राम रामसर आर्द्र भूमि साइट काबरताल लेक कहाँ पर स्थित है? यह जो है वह बेगूसराय बिहार में स्थित है, जिसे जो है 21 जुलाई 2020 को इसे आ, रामसर आर्द्र भूमि साइट के रूप में नामांकित किया गया है। Asia largest fresh water oxbow lake जो है वह गोकुर झील है। अभी तक बयालीस रामसर वेटलैंड साइट्स अभी हैं। इसमें आप देख सकते हैं 2020 में शामिल की गई साइट्स जो है दिसंबर 2020 में तसोकर लेक जो कि लद्दाख में स्थित है उसे शामिल किया गया है। उसके बाद में देख लेते हैं सूर सरोवर या खेतान लेक जो है वह आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है, तेरह नवंबर 2020 को शामिल किया गया था। दूसरे नंबर में है लोनार लेक जो कि बुलदाना महाराष्ट्र में स्थित है, जो कि तेरह नवंबर 2020 को शामिल किया गया था। तीसरे नंबर पे है कनवार ताल और काबर ताल लेक जो कि बेगूसराय बिहार में स्थित है, इक्कीस जुलाई 2020 को शामिल किया गया था। Asia largest fresh water oxbow lake जो है वह गोकुर झील में गोकुर झील है। आसान बैरेज जो है उत्तराखंड में स्थित है, जिसे इक्कीस जुलाई 2020 को शामिल किया गया था। दिसंबर 2020 में तसो का कार लेक जो कि लद्दाख में स्थित है इसे शामिल किया गया था। विश्व आर्द्र भूमि दिवस वर्ल्ड वेटलैंड डे जो है वह दो फरवरी को मनाया जाता है।
उसके बाद में देख लेते हैं विश्व आर्द्र भूमि दिवस पहली बार दो फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को रामसर सम्मेलन के सोलह वर्ष पूरे होने पर मनाया गया था। 2020 विश्व आर्द्र भूमि दिवस की थीम जो है वह आर्द्र भूमि और जैव विविधता वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी है। 2021 विश्व आर्द्र भूमि दिवस का थीम आर्द्र भूमि और जल वेटलैंड्स एंड वाटर है। रामसर सम्मेलन या रामसर कनेक्शन कब हुआ था? दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को हुआ था, इसलिए दो फरवरी को विश्व वेटलैंड दिवस का आयोजन किया जाता है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं 2019 में शामिल की गई साइट्स जो है वह सुन, सुंदरब, सुंदरबन वेटलैंड वेस्ट बंगाल में स्थित है, एक फरवरी 2019 में शामिल की गई थी। उसके बाद में सारासाई नवार झील उत्तर प्रदेश में स्थित है, 19 सितंबर 2019 में शामिल की गई थी। सांडी बर्ड सेंचुरी जो है वह उत्तर प्रदेश में स्थित है, 26 सितंबर 2019 को लागू माने शामिल की गई थी। उसके बाद में समसपुर बर्ड सेंचुरी जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है, जो कि 3 अक्टूबर 2019 को शामिल की गई थी। समन बर्ड सेंचुरी उत्तर प्रदेश में स्थित है, जो कि 2 दिसंबर उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस को शामिल की गई थी। उसके बाद में पार्वती अरंगा बर्ड सेंचुरी जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, 2 दिसंबर 2019 को शामिल किया गया था। नवाबगंज बर्ड सेंचुरी उत्तर प्रदेश में स्थित है, जो कि 19 सितंबर 2019 को शामिल किया गया था। उसके बाद में आप आ जाइए 12 नंबर पे है आपका नांग, नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि पंजाब में स्थित है, 26 सितंबर 2019 को शामिल किया गया था। नंदूर मधमेश्वर वर्ल्ड सेंचुरी जो है महाराष्ट्र में है, जो कि 21 जून 2019 को शामिल किया गया था। It's Maharashtra first Ramsar site, यह महाराष्ट्र का पहला रामसर साइट है। चौदहवें नंबर पे है केशवपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व जो कि पंजाब में स्थित है, 26 सितंबर 2019 को शामिल किया गया था। पंद्रहवें नंबर पे है वीज कन-, कंजर्वेशन रिजर्व जो कि पंजाब में स्थित है, 26 सितंबर 2019 को शामिल किया गया था। उसके बाद में ऑल अदर साइट में देख लेते हैं। सोलहवें नंबर में है अष्टामुडी वे, वेटलैंड जो कि केरल में स्थित है। भीतरकनिका मैंग्रोव जो कि उड़ीसा में स्थित है। भोज वेटलैंड मध्य प्रदेश में स्थित है। चंद्रा ताल हिमाचल प्रदेश में स्थित है। चिल्का लेक उड़ीसा में स्थित है। देवपुर व्हील जो कि असम में स्थित है। ईस्ट कोलकाता वेटलैंड पश्चिम बंगाल में स्थित है। हरिके वेटलैंड जो कि पंजाब में स्थित है। उसके बाद में देखते हैं आपका होकेरा वेटलैंड जम्मू कश्मीर में स्थित है। कांजी वे कंजली वेटलैंड पंजाब में स्थित है। केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान में स्थित है। कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश में स्थित है। लोकटक लेक मणिपुर में स्थित है। नाल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य गुजरात में स्थित है। पॉइंट कैल कैलीमेरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में स्थित है। पोंग डैम लेक हिमाचल प्रदेश में स्थित है। उसके बाद में देख लेते हैं रेणुका लेक हिमाचल प्रदेश में स्थित है। रोम रोपर वेटलैंड पंजाब में स्थित है। रुद्र सागर लेक त्रिपुरा में स्थित है। सांभर लेक राजस्थान में स्थित है।
उसके बाद में है सस्तम कोटा झील केरल में स्थित है। सुरीसार मानसर झील जम्मू एवं कश्मीर में स्थित है। टसो मोरा मोरीरी जो है वह लद्दाख में स्थित है। ऊपर Ganga river bridge Ghat to Narora stretch Uttar Pradesh में स्थित है। वेमनाड कोल वेटलैंड केरल में स्थित है। वुलर लेक जम्मू कश्मीर में स्थित है। दिसंबर 2020 में तसोकर लेक को लद्दाख में इसे लाया गया। उसके बाद में चौथे नंबर का क्वेश्चन है, who propose the modern atomic theory. Modern atomic theory किसने प्रपोज किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा जॉन डाल्टन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि पांचवा नंबर क्वेश्चन आपका है, पांचवा नंबर क्वेश्चन है, असम में मन, मनाए जाने वाले कटी या कंगाली बिहू उत्सव में किस पेड़ के नीचे की पूजा की जाती है? Under which tree is worshipped in the Bihu festival celebrated in Assam. तो इसका आंसर हो जाएगा तुलसी प्लांट के नीचे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन छठा नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन है कि 2019 में प्रथम लोकपाल कौन बने? वर्तमान and first Lokpal of India is Pinaki Chandra Ghosh ji, जो कि 19 मार्च 2019 को लोकपाल बना था। लोकपाल तथा लोकायुक्त अधिनियम 2013 द्वारा केंद्र के लिए लोकपाल और राज्यों के लिए लोकायुक्त संस्था की व्यवस्था की गई है। ये संस्थाएं बिना किसी संवैधानिक दर्जे वाली वैधानिक निकाय है। उच्च सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायतें सुनने और उस पर कार्रवाई करने हेतु लोकपाल पद का सृजन किया गया है। लोकपाल एवं लोकायुक्त संशोधन विधेयक 2016 में पास हुआ था। उसके बाद में आप आ जाइए सातवें नंबर क्वेश्चन पे। सातवां नंबर क्वेश्चन है, all India football federation AIFF का पहला उप सचिव, उप महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम है Abhishek Yadav ji. All India full football federation के अध्यक्ष कौन है? Praful Patel ji. All India football federation के उपाध्यक्ष कौन है? सुब्रल दा, सुब्रत दाता जी। उसके बाद में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? तो 23 जून 1937 को हुई थी। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ पे है? द्वारिका दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर क्वेश्चन है, सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो सबरीमाला मंदिर जो है वह केरल में स्थित है। पेरियार टाइगर अभ्यारण्य में स्थित एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। यह विश्व का सबसे बड़ा वार्षिक तीर्थ यात्रा होती है यहाँ पे। उसके बाद में नौवें नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 में अमेरिका के प्रतिष्ठित लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया था। उसके बाद में देख लेते हैं, उसके बाद में इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड फैक्ट है, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पीएम मोदी को इस सम्मान सम्मान में सम्मान से नवाजा है। एंड अमेरिकी अमेरिका में भारतीय एम्बेसडर तरनजीत संधू ने पीएम मोदी की तरफ से इस सम्मान को रिसीव किया है। लीजन ऑफ मेरिट किसी अमेरिका अमेरिकी सेना के अफसर, देश के लिए कुछ बेहतरीन करने वाले व्यक्ति या फिर किसी दूसरे देश के प्रमुख को दिया जाता है।
उसके बाद में दसवां नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन है, दाब की एसआई इकाई क्या है? तो दाब की एसआई इकाई जो है वह पास्कल होती है, equal to one newton per square metre, यानी कि न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और KG per metre per second square इसका इकाई होता है। उसके बाद में ग्यारह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, मिट्टी की कौन सी परत में पोषक तत्व संग्रहित होते हैं? तो ए यानी कि टॉप सॉइल में, ओ ह्यूमस और organic, mostly organic matter such as decomposing leaves. R bedrock, granite, basalt, quartzite, चूना पत्थर या बलुआ पत्थर जैसी चट्टान का एक द्रव्यमान जो कुछ मिट्टी के लिए मूल सामग्री बनाता है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन है, तेलंगाना राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो तेलंगाना राज्य की स्थापना दो जून 2014 को हुई थी। इसमें राज्यसभा की सीट सात और लोकसभा की सीट सत्रह है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन है, 2020 में रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार किसे दिया गया? तो 2020 में जो है वह राजकमल झा जी को दिया गया। किसके लिए? तो for the city and the sea के लिए। 2019 में राणा दास गुप्ता जी को British India novelist for solo literary fiction के लिए दिया गया। प्रथम पुरस्कार 2018 में कबीर को 100 पोएम फॉर ऑफ कबीर यानी कि पोएट्री के लिए दिया गया। अब चौदह नंबर क्वेश्चन पे देख लेते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है, संविधान के ब्रेल संस्करण का अनावरण किस राज्य ने किया? महाराष्ट्र के सामाजिक न्याय मंत्री धनुंजय धनंजय मुंडे ने दिसंबर 2020 में किया है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, भूमि अतिक्रमण निषेध अधिनियम 2020 किस राज्य ने पारित किया है? तो गुजरात ने पारित किया है। राज्य में 16 दिसंबर 2020 से गुजरात भूमि अतिक्रमण निषेध अधिनियम लागू हो गया है। सोलह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है कि एसबीआई कॉर्पोरेट सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो मुंबई में स्थित है। सत्रह लोकल हेड ऑफिसेज एंड एक सौ एक जोनल ऑफिसेज इसके हैं। State of Bank of India has two zero eight foreign offices branches in thirty six countries across globe, यानी कि पूरे संसार में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया दो सौ आठ फॉरेन इसके ऑफिस है छत्तीस विभिन्न देशों में। उसके बाद में twenty six chairperson of the State Bank of India is Dinesh Kumar Khara, यानी कि छब्बीसवें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरपर्सन दिनेश कुमार खारा जी हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि सत्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष one day and test cricket की प्रथम महिला एम्पायर कौन है? तो first women umpire to officiate in men's test cricket is Claire Pyosak, Australia की है। Also first women to umpire a men's one day international. ICC panel में शामिल होने वाली प्रथम भारतीय महिला रेफरी कौन है? GS Lakshmi ji. Men's ODI world cup league two में यूएसए वर्सेज यूएई मैच दस आठ दिसंबर को हुआ था, उसी में मैच रेफरी बनी थी। दो हज़ार उन्नीस को प्रथम बार मैच रेफरी की भूमिका निभाई थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यानी कि अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन है, vitamin B twelve is not presented in, यानी कि प्लांट्स में विटामिन डी नहीं, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होता है, जबकि फिश में मिल्क प्रोडक्ट में और पोल्ट्री में विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है। विटामिन ए जो है कैरेट में, स्वीट में, पोटैटोज में और एस्पेन स्पिनेच और के, काले में पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व जो है मीट में, पोल्ट्री में, फिश में पाया जाता है। विटामिन ई जो है नट्स में, सीड्स में और वेजिटेबल और ऑयल्स में पाया जाता है। विटामिन ए जो है रेटिनॉल में पाया जाता है। विटामिन बी वन जो है थाइमाइन में पाया जाता है। विटामिन बी टू जो है तो राइबोफ्लेविन में पाया जाता है। विटामिन बी थ्री जो है नाइसिन में पाया जाता है। विटामिन बी फाइव को ही हम लोग फोटोनिक एसिड बोलते हैं। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन बोलते हैं। विटामिन बी सेवन को बाय, बी बायोटीन बोलते हैं। उसके बाद में आ जाइए विटामिन बी नाइन को हम लोग फोलिक एसिड होता है। विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है वह कोबाल कोबालामिन होता है। विटामिन बी सी जो होता है वह एस एस्कॉर्बिक एसिड होता है। उसके बाद विटामिन डी जो होता है वह कैल कैल्कीफेरोल होता है। विटामिन ई जो होता है वह टैकोफेरॉल होता है। विटामिन के जो होता है वह फाइटो नाइडीन होता है। उसके बाद में विटामिन बी ट्वेल्व मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है एंड विटामिन बी सिक्स की कमी से माइक्रोकैटेनिक एनीमिया से होता है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी एवं जीरोफ्थैल्मिया होता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी और मसूड़े फूलना होता है। विटामिन डी की कमी से सूखा रोग या रिक्टस होता है। विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति का कम हो, हो, होना होता है। विटामिन के की कमी से रुधिर का स्राव ऐंठन या हीमोफीलिया होता है। विटामिन बी थ्री के कमी से त्वचा पर दाद हो, होता है। विटामिन बी सेवन की कमी से लकवा शरीर में दर्द होता है। विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी का रोग होता है। उसके बाद में आ जाइए उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके पास में है, चूना पत्थर एंड डोलेमाइट के अपघटन से किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? Who what is formed by the decomposition of limestone and dolomite. इसका आंसर आप लोग देख लीजिएगा। बीसवां नंबर क्वेश्चन है, world's top ranked pistol shooter in the women's 25 category, तो उसका नाम है शूटर चिंकी यादव। सेकंड स्थान पर रही थी सरनो सरनोवैट Rahi. Ten metre air pistol women में देशवाल यशवनी सिंह जी रही थी। Ten metre air pistol man में अभिषेक वर्मा भी जी रहे थे। इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं, कंप्यूटर में माउस कर्सर का काम करने वाली कीबोर्ड की की को क्या कहते हैं? उसे नेविगेशन की कहते हैं या arrow key, home, end, page up, page down, delete and insert, ये सभी होता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि बाईस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है, करेंसी डिवैल्यूएशन मुद्रा अवमूल्यन होने पर क्या प्रभाव पड़ता है? मुद्रा अवमूल्यन किसी देश की निर्यात गतिविधि को प्रभावित करता है क्योंकि विदेशों से वस्तुएं खरीदना महंगा हो जाता है, जबकि विदेशी व्यापारियों द्वारा संबंधित देश की वस्तुएं खरीदना सस्ता हो जाता है। इस तरह से हम लोगों ने देख लिया। तो इसके बारे में देख लेते हैं कि मुद्रा अवमूल्यन किसे कहते हैं। मुद्रा अवमूल्यन का मतलब होता है मुद्रा के मूल्य में गिरावट होता है। आर्थिक बुनियादी संरचना, राजनीतिक अस्थिरता या जोखिम से बचने के कारण मुद्रा अवमूल्यन हो सकता है। मुद्रा अभिमूल्यन या यह किसी अन्य मुद्रा की तुलना में एक मुद्रा के मूल्य में वृद्धि होती है। मुद्रा अभिमूल्यन किसी देश की निर्यात गतिविधि को हतोत्साहित करता है क्योंकि विदेशों से वस्तुएं खरीदना सस्ता हो जाता है, जबकि विदेशी व्यापारी, व्यापारियों द्वारा देश की वस्तुएं खरीदना महंगा हो जाता है। अब नेक्स्ट यानी कि तेईस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कंप्यूटर का पावर बटन ऑन करने से लेकर सिस्टम उपयोग के लिए तैयार होने तक के स्वचालित लोडिंग प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे बूटिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस नंबर, आर्द्रता किससे मापते हैं? तो आर्द्रता जो होता है वह हाइग्रोमीटर से मापते हैं। इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे चौबीस क्वेश्चन को देख लिया है। एक क्वेश्चन नहीं मिल पाया है, तो आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। इसके बाद में हम लोग सेट टू और सेट थ्री को हम लोग देखेंगे फोर्थ अगस्त के ही दूसरे और तीसरे शिफ्ट के। आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you very much.